सरकार है, सरकार चालबाजियां करती है और चतुराई से काम करती है। कभी क्या हम किसी के अधिकारों को छीन लेंगे क्या?
यही तो कहा, उस समय पांच गांव मांगे थे। भाई भगवान कृष्ण ने तो पहले कहा, जब वो समझौता कराने के लिए गए थे, महाभारत का युद्ध टालने के लिए गए थे, कि भाई देना हो तो आधा दो, लेकिन इसमें भी यदि बाधा है तो दे दो केवल पांच ग्राम। लेकिन वो पांच गांव, लेकिन यहां तो इस समाज सैकड़ों वर्षों से यहां की आस्था केवल तीन के लिए बात कर रही है, तीन के लिए।
क्या cm yogi के एक बयान से बदलेगा पूरा खेल? कैसे लोकसभा चुनाव से पहले ही बीजेपी ने तय कर दी है भविष्य की सियासी रूपरेखा? क्यों अब ram mandir नहीं, mathura kashi पर पड़ेंगे वोट? क्या विपक्ष को फिर से बीजेपी ने अपने ही राजनीतिक चक्रव्यूह में फंसा दिया है? नमस्कार, मैं हूं शिवेंद्र श्रीवास्तव, आप देख रहे हैं श्रेष्ठ भारत। आज बात करेंगे लोकसभा चुनाव से ठीक पहले ram mandir के भव्य निर्माण के बाद अयोध्या धाम से निकलकर काशी मथुरा पर केंद्रित होने जा रही सियासत की। मगर उससे पहले एक नजर डाल लेते हैं कि कैसे cm yogi ने अयोध्या के मसले पर अपने विरोधियों को आईना दिखाया है।
बस दे दो केवल पांच ग्राम, रखो अपनी धरती तमाम, हम वही खुशी से खाएंगे, परिजन पर असी न उठाएंगे। लेकिन दुर्योधन वह भी दे न सका, आशीष समाज की ले न सका। यहां तक कि उसने भी भगवान श्री कृष्ण को बंधक बनाने का कुत्सित प्रयास किया। उल्टे हरि को बांधने चला, जो था साध्य साधने चला। यही तो हुआ था, यही तो हुआ था अयोध्या के साथ।
दरअसल अभी कुछ दिन पहले ही पूरी दुनिया रामलला की दिव्य प्राण प्रतिष्ठा की साक्षी बनी थी। हर एक राम भक्त ने बाईस जनवरी को दीपोत्सव मनाकर रामलला का हर्ष उल्लास के साथ नए मंदिर में स्वागत किया था। ऐसे में विपक्षी नेता लगातार बीजेपी के खिलाफ ram mandir के सहारे अपना चुनावी एजेंडा सेट करने के आरोप लगा रहे थे और आरोपों का यह सिलसिला अभी तेजी पकड़ ही रहा था कि cm yogi adityanath ने यूपी विधानसभा से बड़ा ऐलान कर दिया। इस ऐलान में यह तय कर दिया कि वो रोड मैप जिसके इर्द गिर्द आने वाले वक्त में सियासत अपनी मंजिल तलाशती नजर आएगी, वो योगी की यही लाइन होगी।
हमने यही तो कहा उस समय पांच गांव मांगे थे। भाई भगवान कृष्ण ने तो पहले कहा, जब वो समझौता कराने के लिए गए थे, महाभारत का युद्ध टालने के लिए गए थे, कि भाई देना हो तो आधा दो, लेकिन इसमें भी यदि बाधा है तो दे दो केवल पांच ग्राम। लेकिन वो पांच गांव, लेकिन यहां तो ये समाज सैकड़ों वर्षों से यहां की आस्था केवल तीन के लिए बात कर रही है, तीन के लिए। वो तीन के लिए भी इसलिए वे विशिष्ट स्थल हैं, वे सामान्य नहीं हैं। ईश्वर की अवतरण की धरती है, असामान्य नहीं है। वो असामान्य यानी उसको एक सामान्य स्तर पर नहीं मान सकते।
cm yogi ने स्पष्ट कर दिया कि बीजेपी का माइंडसेट क्लियर है, क्योंकि विधानसभा में इशारों इशारों में cm yogi ने ज्ञानवापी और मथुरा का नाम लिए बगैर बता दिया कि अब आखिर होने वाला क्या है।
हमने तो केवल तीन जगह मांगी, अन्य जगहों के बारे में कोई मुद्दा नहीं था अयोध्या के लिए। और देखिए, अयोध्या का उत्सव लोगों ने देखा तो नंदी बाबा ने भी कहा, भाई हम काहे इंतजार करें। उन्होंने भी इंतजार किए बगैर रात्रि में बैरिकेड तोड़वा डाले। और हमारे कृष्ण कन्हैया कहां मानने वाले हैं।
cm yogi ने ram mandir आंदोलन के वक्त के हालात को याद करते हुए अपने विरोधियों को जमकर घेरा है और बताया है कि कैसी अपनी आस्था के लिए एक बहुसंख्यक समाज सालों साल गिड़गिड़ाता रहा है, गुहार लगाता रहा है, लेकिन कुछ लोग अपनी सियासी जिद में ऐसे उलझे कि उन्होंने विवाद पैदा कर दिए।
लेकिन एक जिद है, और उस जिद में जब राजनीतिक उसमें तड़का पड़ने लगता है और वोट बैंक बनाने की राजनीति होने लगती है, तो वहीं से फिर विवाद की स्थिति खड़ी होने लगती है। यानी लोक आस्था, भारत के अंदर लोक आस्था का अपमान हो, बहुसंख्यक समाज गिड़गिड़ाए, ये पहली बार देखने को मिला। दुनिया देख रही है, स्वतंत्र भारत में काम पहली बार पहले पहले होना चाहिए था, उन्नीस सौ सैंतालीस में प्रारंभ होना चाहिए था।
और उस आस्था के लिए बार बार गुहार लगाता रहा। हमने तो केवल तीन जगह मांगी।
cm yogi ने कहा है कि अयोध्या धाम में पाँच सौ सालों के बाद हुए रामलला के आगमन और इस मुद्दे से संबंधित सरकार के कुछ संकल्प का विरोध भी कुछ लोगों ने किया है, जो जन भावना के खिलाफ है।
मौजे पूरा देश आह्लादित हो, तब कुछ सदस्यों के द्वारा इस प्रकार का कृत्य जन भावनाओं के विपरीत है, जन आस्था के साथ खिलवाड़ है। और मैं तो यही कह सकता हूं कि जन भावनाएं तो यही कहती हैं कि जाके प्रियन राम वैदेही तजिए ताहि कोटि बैरीसम यद्यपि परम स्नेही। तब कर्फ्यू का सन्नाटा था, आज अयोध्या मंगल भवन अमंगलहारी की ध्वनि से गुंजायमान हो रही है। तब की सरकार ने अयोध्या की उपेक्षा की थी और आज हमसे पूरा भारत एक नई अपेक्षा रखता है और उस नई अपेक्षा के साथ आज अयोध्या आप सबको भी अयोध्या के लिए प्रभु के दर्शन करने के लिए आमंत्रित करती है।
बीजेपी का विजन साफ है। दो हज़ार चौबीस की सियासी बिसात पर एक तरफ ram mandir निर्माण की उपलब्धि बीजेपी के हित में जनता को लुभा रही है, तो दूसरी तरफ विकसित भारत के संकल्प का नारा मोदी की गारंटी के भरोसे जनता के बीच सुर्खियां बटोर रहा है। ऐसे में अब मथुरा और काशी के मुद्दे पर cm yogi की हुंकार बहुत कुछ कह रही है और बता रही है कि आस्था से जुड़े इन मसलों पर बीजेपी अब फ्रंट फुट पर ही खेलने वाली है। ऐसे में जहां बीजेपी का चुनाव प्रचार जोर पकड़ रहा है, तो वहीं विपक्षी गठबंधन इंडिया के खेमे में हलचल अभी भी मची हुई है, क्योंकि बिहार में नीतीश कुमार पहले ही पलट चुके हैं, तो वहीं पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी पर इंडिया की पकड़ पहले कमजोर हो चुकी है। और तो और दिल्ली, हरियाणा, पंजाब में केजरीवाल लगातार कांग्रेस को आंख दिखा रहे हैं। इन सब के बीच जैसे तैसे तमाम सियासी जोड़ गणित को सुलझाकर यूपी में कांग्रेस को सिर्फ एक सहारा मिला है, वो है साइकिल का। लेकिन साइकिल भी सिर्फ अपनी तय शर्तों पर ही कांग्रेस को मंजिल तक ले जाने के लिए तैयार है। ऐसे में विपक्षी खेमा इस गठबंधन की खुशी अभी ठीक से मना भी नहीं पाया था कि उधर पश्चिमी यूपी में बड़े फेरबदल की पिच तैयार हो गई है, क्योंकि पश्चिमी यूपी में जिन करीबियों के सहारे राहुल अखिलेश जनाधार तलाश रहे थे, वो भी अब बीजेपी के खेमे में जाते हुए नजर आ रहे हैं। हालांकि अभी तक कोई आधिकारिक ऐलान आर एल डी की ओर से नहीं हुआ है, मगर संकेत तो यही है कि आर एल डी और सपा के बीच का गठबंधन टिकट बंटवारे के मसले पर इस कदर उलझा है कि दोनों दलों के नेता आने वाले वक्त में एक दूसरे के विरोधी बन जाए तो भी कोई बड़ी बात नहीं होगी। ऐसे में बदलते हालात में अखिलेश यादव ने तमाम सियासी अटकलों के बीच सत्ता पक्ष से हर एक वार पर जबरदस्त पलटवार किया है।
कि जनता भी यही चाहती है कि वही चुनाव मैदान में आए जनता के बीच में जो जीत सके। जब बीजेपी समीकरण बना रही है सोचिए, समीकरण नहीं बनाती बीजेपी। और
मंदिर मस्जिद को लेकर के जिस तरह से मुख्यमंत्री न्याय व्यवस्था पर सवाल उठ रहे हैं, न्याय व्यवस्था पर सवाल उठ रहे हैं।
वजू खाने का दरवाजा रात वजू खाने का दरवाजा रात में खोला गया है।
क्या
मुख्यमंत्री जी का जो भाषण था ज्ञानवापी को लेकर, तो क्या कहेंगे?
देखिए, हम सब संविधान से बंधे हुए लोग हैं और संविधान हमें ये अधिकार देता है, क्योंकि सरकार है, सरकार चालबाजियां करती है और चतुराई से काम करती है कभी। क्या हम किसी के अधिकारों को छीन लेंगे क्या?
ऐसे हालात में यूपी की तेजी से बदलती सियासत के बीच हाल ही में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के निमंत्रण को ठुकराकर अपना कथित सियासी हित साधने वाले विपक्षी दलों के नेताओं को cm yogi एक बार फिर से बीजेपी के उसी आस्था के मुद्दे पर जनता के बीच खींच लाए हैं, जिसके सहारे ही बीजेपी ने अपने और अपने विरोधियों के बीच एक बड़ी लकीर ram mandir आंदोलन से लेकर ram mandir निर्माण तक खींचकर रखी थी। ऐसे में चुनावी विसात पर तमाम मुद्दों पर बीजेपी को घेरने की प्लानिंग कर रहे विपक्ष को बड़ा झटका लगा है, क्योंकि उन्हें फिर से जन आस्था से जुड़े काशी मथुरा जैसे मसले से निपटना होगा और जनता को बताना होगा कि इन मुद्दों पर बीजेपी से इतर उनकी आखिर राय है क्या। फिलहाल इस खास पेशकश में मेरे साथ बस इतना ही। फिर होगी मुलाकात एक नए मुद्दे पर एक नए सटीक आकलन के साथ। नमस्कार।